बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका आइस क्यूब एजुकेशन ग्रुप पे। और अभी हम लोग अध्ययन करें केमिस्ट्री का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। और इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के लिए देखिए एक टॉपिक जनरली इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो तरीके से निकाले जाते हैं, एक कक्षा के अनुसार, एक उपकक्षा के अनुसार। उपकक्षा के अनुसार जो अफबाउ प्रिंसिपल पर काम करता है, अफबाउ प्रिंसिपल, अफबाउ कोई साइंटिस्ट नहीं है, अफबाउ का मतलब होता है एक एक करके जोड़ना। वही तरीका से हम लोग बहुत डिटेल से उस पर बात करेंगे। और अभी हमारा टॉपिक है कक्षा के अनुसार जनरली, और इसके लिए जो योजना दिया गया था जिसका नाम है बोर ब्यूरी योजना। पिछले क्लास में बात किए थे क्वांटम थ्योरी पे, और क्वांटम थ्योरी से चीजें तय हो गई थी कि इलेक्ट्रॉन का संवेग क्या होता है, इलेक्ट्रॉन कहाँ होता है, इलेक्ट्रॉन कैसे चक्कर काटता है, इलेक्ट्रॉन किस कक्षा में होता है, किस उपकक्षा में होता है, किस कक्षक में होता है, सब पर बात कर चुके हैं। अब हम इस क्लास में बात करने वाले हैं बोर ब्यूरी योजना पर। यहाँ से सवाल बनते हैं जनरली बोर ब्यूरी योजना पर देखते हैं। देखिए टॉपिक हमारा क्या है, बोर ब्यूरी योजना। अब बोर ब्यूरी योजना की बात करें तो देखिए बोर, नील्स बोर एक साइंटिस्ट है जिन्होंने सबसे पहले बताया था कि इलेक्ट्रॉन जब किसी कक्षक में चक्कर लगाती है तो ऊर्जा को न तो उत्सर्जन करती है न तो अवशोषित करती है, और एक विशेष स्थिति में ऊर्जा का उत्सर्जन अवशोषण करके स्पेक्ट्रम का निर्माण करती है। बात नील्स बोर बताते हुए एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं यहाँ से। और नील्स बोर ही बताते हैं कि किसी कक्षक में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं उसका कोणीय संवेग एम वी आर बराबर एन एच बटा टू पाई होता है। तो इस बात को याद रखना है। वही बोर साहब है जो अगर कहा जाए तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, प्रधान क्वांटम नंबर के बारे में एक्सप्लेन किए थे, वही नील्स बोर साहब हैं। और ब्यूरी उनका एक दोस्त था। सन 1921 में दिया जाता है बोर ब्यूरी योजना, सन 1921 में दिया जाता है, इस बात को याद रखना है। सन 1921 में क्या दिया जाता है, बोर ब्यूरी योजना। और है क्या है, तो बोर ब्यूरी योजना के अनुसार अगर कहा जाए तो इस योजना से बोर ब्यूरी स्कीम, इस योजना से बताया गया कि किस कक्षा में इलेक्ट्रॉन किस प्रकार से वितरित होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मतलब इलेक्ट्रॉन का सजावट किस प्रकार से है। चलिए तो हम देखते हैं इस हिसाब से। तो अगर देखा जाए तो उन्होंने सबसे पहले बताया कि ध्यान देना है कि जैसे ये नाभिक है और नाभिक के चारों तरफ, चारों तरफ कक्षाएं होती है, नाभिक के चारों तरफ क्या होती है, कक्षाएं होती है, ऐसे एक कक्षाएं हैं, ठीक है। प्रथम कक्षा को जनरली चूंकि नील्स बोर साहब एक क्वांटम नंबर का खोज कर चुके थे, क्वांटम नंबर के बारे में बता चुके थे, तो क्वांटम नंबर के हिसाब से बताते कि क्वांटम नंबर जनरली अगर कहा जाए तो सबसे पहला कौन है quantum number, principal quantum number, principal quantum number. तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की बात करें तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर को सूचित किसे करते हैं, एन से। अगर एन बराबर एक हो तो उसे कहेंगे के, एन बराबर अगर दो हो तो उसे कहेंगे एल, एन बराबर तीन हो तो उसे कहेंगे एम, एन बराबर चार हो तो उसे कहेंगे एन। देख लीजिए के एल एम एन। अब ध्यान देना है, सबसे पहले आप देख लीजिए तो सबसे पहले क्या है के, इसे के कक्षा कहा गया, इसे एल कक्षा कहा गया, इसे एम कक्षा कहा गया, इसे एन कक्षा कहा गया, और इसका मतलब एन बराबर एक, इसका मतलब एन बराबर दो, इसका मतलब एन बराबर एम बराबर तीन, और इसका मतलब एन बराबर कितना चार। याद रखना है। वो बताते हैं कि इसमें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितना होगा, इसमें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितना होगा, इसमें मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितना होगा, किसी कक्षा में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितना होगा यह डिसाइड करता है एन। कौन डिसाइड करता है? N, number of N. N decide करेगा। कैसे डिसाइड करेगा? देखिए बहुत आसान से, अगर के में निकालना कि के में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने होंगे तो आप फार्मूला लगा दीजिए टू एन स्क्वायर, जैसे एन है तो एन का स्क्वायर कर दीजिए, इसमें टू से गुना कर दीजिए, तो ए फार्मूला से टू एन स्क्वायर फार्मूला से बताया जा सकता है कि किस कक्षा में कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन होंगे। चलिए तो ठीक है, देख लीजिए दो तो दो, और एन का मतलब कितना है, तो एन कितना है, तो एन एक है, तो एक लिख दीजिए, एक का स्क्वायर एक, तो दो से गुना कीजिए तो कितना हो जाएगा दो। अरे समझ में? तो अगर आपसे पूछे कि के में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन अट सकते हैं, तो के में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन अटेंगे कितना, दो, मतलब प्रथम कक्षा में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने, दो। अच्छा एल की बात करें, एल में कितने, तो एल का फॉर्मूला क्या है, टू एन स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर चार, चार दूना कितना आठ, तो दूसरी कक्षा में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कम से कम एक दो तीन चार पांच छह सब अट सकता है, मैक्सिमम कितने, तो मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन अट सकते हैं, इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं। अच्छा एम में कितने, कुछ नहीं करना, क्या बताया, जो एन का वैल्यू है तीन, तीन का स्क्वायर कीजिए नौ, नौ दूना कितना अठारह, एम में मैक्सिमम अठारह इलेक्ट्रॉन अटेंगे। अच्छा एन में कितना, तो एन में कितना है, एन का वैल्यू चार, और चार तो चार चौक सोलह, सोलह सोलह दूना अठारह, सोलह दूना बत्तीस, सोलह दूना बत्तीस, तो याद रखना एन में कितने मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन बत्तीस हटेंगे। अच्छा एक और कक्षाएं होती, पांच होता, तो पचास पच्चीस, पचास पच्चीस मतलब फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टीन, मतलब साफ साफ है कि एन ओ ओ में कितना पचास मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन इतने अट सकते हैं। अगर आपसे पूछे कि किसी कक्षा में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन कितने होंगे या कैसे निकाला जा सकता है, तो फॉर्मूला इसका टू एन स्क्वायर, जहां एन मतलब याद रखना चाहिए, एन मतलब number of shell, number of shell का स्क्वायर कीजिए, उसका दुगना कर दीजिए, पता चल जाएगा कितना इलेक्ट्रॉन होगा। ये बात हमारा हो गया कंप्लीट बोर योजना से। तो बोर योजना से सबसे पहले यह पता चला, बोर योजना में सबसे पहला कॉन्सेप्ट यही है कि सबसे पहले यह पता चला कि किस कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, ये बातें फाइनल है। अगला बात अगर देखें तो चलिए ये पता है कि कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, तो देखा गया प्रथम कक्षा में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन, तो चलिए मैं लिखता हूं चीजें देखिए। तो बोर योजना से पहला कॉन्सेप्ट क्या है, तो पहला कॉन्सेप्ट है कि प्रथम कक्षा में, प्रथम कक्षा में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन, मैक्स मैक्सिमम दो इलेक्ट्रॉन होंगे। मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, दो इलेक्ट्रॉन होंगे मैक्सिमम, कम से कम एक, कम से कम दो हो सकता है। चलिए ये बातें ठीक है। अगला बात याद रखना कि ये बात और कहा गया कि जैसे अगर दूसरा देखें तो दूसरी कक्षा में देखिए कितने इलेक्ट्रॉन, आठ, सच है कि दूसरी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन आठ होंगे, लेकिन एक बात और भी देखा गया है, अगर उस बात को देखने का प्रयास करें तो ये भी देखा गया कि दूसरी कक्षा में मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन होंगे, लेकिन किसी भी बाहरी कक्षा में आठ से अधिक इलेक्ट्रॉन नहीं होंगे। हमेशा याद रखना इस बात को, मतलब इस बात को याद रखना है, इस बात को अगर यहाँ देखें तो सेकेंड और सेकेंड कक्षा में मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन होंगे, और इसके साथ आठ इलेक्ट्रॉन संबंधित एक बात और याद रखना है कि किसी कक्षा में आठ से किसी बाहरी कक्षा में अगर बात करें, बाहरी कक्षा में, बाहरी कक्षा में आठ से अधिक इलेक्ट्रॉन, आठ से प्लस इलेक्ट्रॉन, आठ से अधिक इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते हैं, आठ से अधिक इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं तो पहले कक्षा में जैसे मान लीजिए कि पोटेशियम का लिखते हैं तो पोटेशियम का उन्नीस है तो प्रथम कक्षा में कितना लिखे दो, और दूसरी कक्षा में मान लीजिए कि आठ, समझिए इस बात को, दूसरी कक्षा में कितना लिख सकते हैं तो उन्नीस है तो प्रथम कक्षा में दो लिखें, या ऐसे मान लीजिए कि दो है और दूसरी कक्षा में चलिए, दूसरी कक्षा में मान लीजिए तत्व ले लेते हैं पोटेशियम, तो पोटेशियम की पहली कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन दो, और दूसरी कक्षा में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं तो दूसरी कक्षा में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं आठ, दो आठ, और तीसरी कक्षा में कितने रख सकते हैं मैक्सिमम, तो तीसरी कक्षा में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन रखा जा सकता है अठारह, देख लीजिए अठारह, तो अठारह तो आराम से यहाँ रख सकते हैं। और देख लीजिए उन्नीस है तो आठ दो दस, और दस और कितना नौ, उन्नीस हो गया। तो सबसे बाहरी कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन हो गया नौ, लेकिन शर्त है बोरबुरी बताते हैं कि मैक्सिमम बाहरी कक्षा में आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन होना ही नहीं चाहिए। अगर ऐसा स्थिति कभी आता है तो आप इसे दो भाग में बांट दीजिए, आठ और एक ऐसे। इस बात को याद रखना है, मतलब क्यों होता है ऐसे बात करेंगे अभी, बस आप याद रखिए चीजें कि बाहरी कक्षा में कभी भी आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन, चाहे तत्व जो भी हो, बाहरी कक्षा में आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं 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 होना चाहिए, इस बात को याद रखना है। चलिए उसके बाद याद रखना है तीन चीजें। तीसरी बात, अब हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख के देखते हैं और लिख के देखते हैं फिर अप्लाई करेंगे चीजों पर। चलिए देखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं, फिर आएंगे बातों पर। सबसे पहले देख लेते हैं हाइड्रोजन, तो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन विन्यास होता है एक, हीलियम, हीलियम के कितना दो, फिर देख लीजिए लिथियम, लिथियम का तीन है तो प्रथम कक्षा में अधिक से अधिक दो ही रह सकता है, तो तीन है तो तीन चला के हमको सोना है, सोना है तो लिथियम अपना घर दिया, कहा कि प्रथम घर में दो गो रह जाओ, एक बचेगा अगले घर में चले जाओ। फिर देख लीजिए बेरिलियम, तो बेरिलियम करेगा, चलिए इसके पास कितने हैं गेस्ट चार, तो चार पहला घर में दो और बचा दो। बोरन कितने हैं पाँच, पहला, पहला घर में दो, दूसरे घर में कितना तीन। अच्छा कार्बन कितने हैं छः, पहला घर में दो, दूसरे घर में चार। नाइट्रोजन कितने हैं सात, पहला घर में कितना दो, दूसरे घर में कितना पाँच। अच्छा बात कर लीजिए अब ऑक्सीजन पे, ऑक्सीजन कितना है आठ, पहला घर में दो, दूसरे घर में छः। उसके बाद देख लीजिए फ्लोरीन कितना है नौ, पहला घर में दो, दूसरे घर में सात। उसके बाद देख लीजिए नियॉन दस है तो दो और आठ। उसका देख लीजिए सोडियम दो और क्या डाल दीजिएगा ग्यारह है तो दो और नौ डाल दीजिएगा, नहीं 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 गलत हो जाएगा क्योंकि दूसरे कक्षा में मैक्सिमम आठ इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं, तो नौ पे आप साइड कीजिए और कितना हो जाएगा दो आठ।
बचा कितना? एक। मैंने क्या बताया था, अगर नौ होगा तो उसे बांट देना आठ और एक में। हालांकि आप एक कह सकते हैं कि दूसरी कक्षा में शर्त है, दूसरी कक्षा में आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं हो सकते, इसलिए आठ डाल के एक अगला आगे भेज दिए। अच्छा, मैग्नीशियम का कितना होगा? मैग्नीशियम का दो आठ दो। एल्यूमिनियम का कितना होगा? दो आठ तीन, क्योंकि तेरह इसका परमाणु संख्या। सिलिकॉन का कितना होगा? सिलिकॉन का दो आठ चार। आगे देख लीजिए, फास्फोरस का कितना होगा? तो दो आठ पाँच। सल्फर का कितना होगा? दो आठ छः। सल्फर के बाद देख लीजिए क्लोरीन सत्रह, क्लोरीन का कितना होगा? दो आठ सात। आर्गन का कितना होगा? अठारह, दो आठ आठ। उसके बाद पोटेशियम का उन्नीस, कितना होना चाहिए? उन्नीस है तो दो आठ नौ। याद रखना है, तीसरी कक्षा में अठारह इलेक्ट्रॉन मैक्सिमम रह सकते हैं, तो आराम से हम जा सकते हैं, अठारह रख सकते हैं तीसरी कक्षा में। लेकिन शर्त मैं बता चुका हूँ कि अंतिम कक्षा, चूंकि अंतिम हो गया, अंतिम में आठ से ज्यादा नहीं रह सकता। क्यों नहीं रह सकता उस पर बात कर लेते हैं। पोटेशियम है तो देखिए प्रथम कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, प्रथम में दो मान लीजिए, दूसरी में पोटेशियम है प्रथम कक्षा में दो, दूसरी में आठ, तीसरी में अगर आप जैसे नौ रखते हैं तो इसके बाद भी तो कक्षाएं हैं, कक्षाएं हैं। और याद रखना है करना है कि जब नौ हो जाता है तो इसके पास इतना ज्यादा भार हो जाता है, होता है ना कि मोटरी लिए रहते हैं, बहुत सारा पोटली लिए रहते हैं, वजन बढ़ जाता है तो बगल वालों को धरा देते हैं कि लोग पकड़ो पाँच मिनट, पानी पी लेते हैं, खाना खा लेते हैं, फिर वापस ले लेंगे। तो होता है क्या, पोटेशियम का यहाँ वजन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। जैसे ही आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन करेगा, किसी भी कक्षा में आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन होगा तो लचक जाएगा, लचक के अगला से पचक जाएगा, सट जाएगा और मामला गड़बड़ा जाएगा। इसलिए याद रखना है कि जब ऐसा, जब इससे आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन जैसे होता है तो एक इलेक्ट्रॉन अगली कक्षा में कूद जाता है ऐसे। तो याद रखना है किसी कक्षा में आपको आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन रखना ही नहीं है बोर बीरू योजना के अनुसार, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं हम लोग क्या किए बोर बीरू योजना से। देख लीजिए दो आठ, क्या करेंगे यहाँ आठ एक, और अगला क्या है कैल्शियम, तो कैल्शियम का देख लीजिए दो आठ आठ दो। अगला क्या है स्कैंडियम, तो स्कैंडियम में देख लीजिए दो आठ आठ। और याद रखना एक बात और बता दूं, स्कैंडियम का कितना इक्कीस। अब होता क्या है दो जैसी हो गया यहाँ, तो दो जैसी यहाँ हो गया तो याद रखना एक ये हो गया अंतिम कक्षा, अंतिम कक्षा, अंतिम कक्षा में दो हो गया, दो जैसी जैसी हो जाए तो अंतिम कक्षा के ठीक पहले वाली कक्षा को कहते हैं उपांतिम कक्षा। क्या कहते हैं उपांतिम कक्षा। तो दो है, इसके पहले वाला कक्षा क्या उपांतिम कक्षा है, तो आठ है, तो अब यहाँ बढ़ा सकते हैं। और अब याद रखना कि शर्त क्या है कि तीसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन रख देना है और चौथी कक्षा में एक इलेक्ट्रॉन और दो इलेक्ट्रॉन रखना है, और तीसरी कक्षा में आठ से इलेक्ट्रॉन बढ़ा के, तीसरी कक्षा में आठ से इलेक्ट्रॉन बढ़ा के नौ दस करते करते तीसरी कक्षा में अब अठारह तक ले जाना है। अब अठारह तक ले जाते रहिए और जब अठारह पूर जाएगा जिसमें उसके बाद फिर इस दो को बढ़ा के आठ तक ले जाना है। और ऐसे ही जैसे बता तो वैसे प्रैक्टिस कीजिए, आपका कमांड हो जाएगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पे। देख लीजिए दो आठ कितना हो जाएगा नौ और दो। अब ये दो लगातार चलेगा ऐसे, जैसे अगला जो आएगा, अगला आएगा इसके नाम के बाद क्या आ जाएगा टाइटेनियम, उसके बाद क्या वैनाडियम, उसके बाद क्रोमियम, उसके बाद मैग्नीज, उसके बाद आयरन, उसके बाद कोबाल्ट, निकेल, कॉपर, जिंक, ऐसे आ जाएगा। तो करना कुछ नहीं है, चौथी कक्षा में दो को फिक्स रखना है, चौथी कक्षा में दो को फिक्स रखना है और नौ एक कितना हो जाएगा दस, इसमें कितना हो जाएगा ग्यारह, इसमें कितना हो जाएगा बारह, इसमें कितना हो जाएगा तेरह, इसमें कितना हो जाएगा चौदह, ऐसे बढ़ते चला जाएगा, बढ़ते चला जाएगा। तो शर्त यही याद रखना है बोर योजना में कि बोर योजना का यूज कहाँ होता है, आपसे कंपटीशन में पूछा जाएगा कि बोर योजना का यूज कहाँ होता है, तो कक्षा के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालने में बोर योजना का यूज है। और आपका काम कहाँ तक आएगा, तो आपका मैक्सिमम काम आ जाएगा। आप याद रखिए तीस तक निकाल लीजिए, आपका काम हो जाएगा। तरीका यही है, आप निकाल सकते हैं, प्रैक्टिस कीजिए, नहीं हो रहा है तो फिर कमेंट में लिखिए। चलिए ये तरीका एक हो गया। अब सवाल है कि मतलब सवाल है कि क्या आ, कोई दूसरा तरीका है, तो हम बात करेंगे अफवाह के प्रिंसिपल से। अफवाह के प्रिंसिपल इससे भी आसान है, one S two two S two two P six, और उसके हिसाब से हम बड़ी आसानी से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल सकते हैं। और अफवाह के प्रिंसिपल से उपकक्षा के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकलता है और फिर उस उपकक्षा के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल के उसे फिर हम कक्षा के अनुसार भी निकाल सकते हैं। तो उसका एक अलग ट्रिक है, मैं बताऊंगा। पंद्रह पच्चीस दो पप्पा, पैंतीस तीन पप्पा, पैंतालीस तीन दादा, और फटाक से निकाल लेंगे और सटाक से लिख देंगे। चलिए अब एक बात इसमें और करना है मुझे कि याद रखने का तरीका यही है कि पहला क्या हुआ कि किसी बाहरी कक्षा में आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन नहीं होना चाहिए, ठीक है। और एक बात और याद रखना चाहिए, जैसे देख लेता हूं कि एक बात और देख लिए कि अंतिम कक्षा में, जैसे याद रखने अंतिम कक्षा में, अंतिम कक्षा में, अंतिम कक्षा मतलब क्या, चौथी कक्षा में, चौथी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन को फिक्स करना है, दो इलेक्ट्रॉन को फिक्स करना है, और तीसरी कक्षा में आठ से ज्यादा बढ़ के कहां तक जाना है, अठारह तक जाना है। अठारह जैसे कंप्लीट हो उसके बाद फिर क्या करना है, जो दो को फिक्स किए थे अब अठारह जैसे कंप्लीट हुआ तब इस दो को बढ़ाते रहिए, और दो को बढ़ा के कहां तक, आठ तक, क्योंकि आठ से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो ही नहीं सकता है किसी कक्षा में, तो आठ तक ले जाइए। और फिर ऐसे करके जैसे नौ और दस होने की बारी है तो आठ से जैसे ज्यादा हो तो अगले कक्षा में एक दो, एक और दो, और फिर उसे दो को फिक्स करके और फिर इसे कहां तक ले जाना है, इस कक्षा को, चौथी कक्षा को बत्तीस तक। ऐसे करके आप बोर योजना से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल सकते हैं। इसका सबसे इंपॉर्टेंट सवाल होता है कि बोर योजना का यूज कहाँ है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कक्षा के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालने में कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रह सकते हैं यहाँ। और उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट सवाल आता है कि बोर योजना के अनुसार किसी कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितने होंगे, इसका सूत्र क्या है, तो टू एन स्क्वायर। इस बात को याद रखना है। ये हमारा हो गया कवर। चलिए अब हम अगले क्लास में देखेंगे कि अफवाह के प्रिंसिपल से कैसे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालते हैं और अफवाह के प्रिंसिपल को यूज करके क्या फिर से कक्षा के अनुसार इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाला जा सकता है, इस पर बात करेंगे। हमारा टॉपिक कमांड है और अब अब हम लोग परमाणु संरचना के समाप्ति की कगार पे हैं और तीन चार क्लास जनरल उसके बाद आपका परमाणु संरचना समाप्त हो जाएगा और पूरा कमांड हो जाएगा। चलिए तो मिलते हैं इसी ऊर्जा उमंग के साथ, नए कॉन्सेप्ट के साथ, नए टॉपिक के साथ, एक नए ऊर्जा के साथ, नए एहसास के साथ। जय हिंद, जय भारत।